Welcome to online study at QES.
Hello दोस्तों, मैं सुनील कुमार आपका QES TECHNICAL ACADEMY में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel online study at QES। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी हाल फिलहाल में ही कल ही आपकी लोको पायलट की आंसर की CBT 2 की जारी कर दी गई है और CBT 2 की आंसर की जारी करने के साथ ही जो छात्रों के साथ जो मार्क्स में उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं उसके अनुसार हमें ये पता लगा है कि बहुत सारे छात्र, लगभग 40% से भी ज़्यादा छात्र जो है वो Part-B में परेशान हो रहे हैं, क्योंकि उनके कुछ मार्क्स जो है Part-B में कम आ रहे हैं। कोई 2 मार्क्स से रह रहा है, कोई 5 मार्क्स से रह रहा है और कोई, अ, 10 मार्क्स से भी रह रहा है। तो इसमें इस, अ, आंसर की को जारी होने के बाद अब छात्रों के मन में एक सवाल सबसे ज़्यादा, अ, उठ रहा है कि हमारे मार्क्स 1 या 2 नंबर कम हैं, पार्ट ए में यदि NORMALIZATION होगा तो क्या Part-B में भी NORMALIZATION होगा? जी हाँ दोस्तों, ये सवाल बहुत ज़्यादा, अ, जो है उठ रहा है लोगों के मन में। तो इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि NORMALIZATION part b में होने वाला है या नहीं, ठीक है। और प्रूफ के साथ मैं आप, मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि जो है NORMALIZATION part b में होगा या नहीं होगा, ठीक है ना। तो बने रहिए अंत तक, लास्ट तक हमारे साथ और देखते रहिए, अ, QES TECHNICAL ACADEMY। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन को दबा करके सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपके पास हमारी वीडियोस की इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो पहुंचते रहे। और वीडियो यदि पसंद आती है आपको तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं NORMALIZATION part b में होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यहाँ पर ये देख लेते हैं कि बच्चे किस तरीके से जो है Part-B में वो परेशान हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि हमारे, हमने जो पोस्ट उसमें डाली थी, बच्चों से बोला था कमेंट करके बताइए आप किस तरह के आपके मार्क्स आए हैं। तो उसमें आप यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो बच्चों के मार्क्स आए हैं वो Part-B में अब जो है 1 या 2 नंबर से वो रह जा रहे हैं या पॉइंटों में भी वो रहे हैं, ठीक है। और पार्ट ए में उनके अच्छे मार्क्स लाए हैं। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो हमारे पास ये पहला स्क्रीनशॉट हमने लिया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हो कि अरवेल कुरर जी हैं जिनके पार्ट ए में 34 हैं और Part-B में 26 हैं, पॉइंट मार्क्स से ये रह गए हैं। पार्ट ए में यहाँ, अ, प्रतीक सिंह के 56 हैं और Part-B में 26 हैं, ठीक है। उसी तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पर दीपक कुमार जी हैं जिनके पार्ट ए में बासठ, सिक्सटी टू पॉइंट थ्री थ्री हैं और Part-B में 38 हैं, ठीक है। इसी प्रकार और भी बहुत सारे कमेंट हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ललतू कुमार जी हैं जिनके ओबीसी कैटेगरी से हैं और 40 नंबर उनके पार्ट ए में हैं और 28 नंबर Part-B में हैं, ठीक है। और आगे भी हमारे पास अभी और भी कमेंट्स हैं। पार्ट ए में 74, Part-B में आप देख सकते हैं 30 है, ठीक है। उसी अनुसार यहाँ पर, अ, धनंजय कुमार जी हैं जिनके पार्ट ए में 29 है और Part-B में 13 मार्क्स हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आप सुचित एच सी हैं जिनके पार्ट ए में 56 हैं और Part-B में 26 हैं, ठीक है। आगे भी और भी हैं, अभी कई हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। Part-B में, Part-B में 26 हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है किसका, राजवीर वर्मा का, ठीक है। मनमोहन है, इनके अट्ठावन पार्ट ए में है और 21 जो है वो Part-B में है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दीपक यादव हैं, 64 पार्ट ए में है और 29.8 Part-B में है, ठीक है। यहाँ पर आप मनोज तंवर हैं, इनके पार्ट ए में 40 हैं और Part-B में 23 हैं। तो देख रहे हैं दोस्तों आप किस तरह से लोगों को Part-B में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनके मार्क्स जो है वो कम आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुरुषोत्तम जय जय जी हैं जिनका पार्ट ए में 45 हैं और Part-B में 25 हैं, ठीक है। महेश गोपाल हैं, यहाँ पर पार्ट ए में 55 और बी में 18 नंबर हैं, ठीक है। और आप यहाँ पर आगे भी देख सकते हैं कि पार्ट ए में जो है वो 31 है और Part-B में जो है 20 है, ठीक है। इसी तरीके से आगे भी देख सकते हैं आप, पार्ट ए में 13 है और यहाँ पर आप देख सकते हैं पार्ट ए में कन्हैया लाल जी के 38 हैं और Part-B में 39 हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि यही जो है लोगों का रहा है कि लोगों के Part-B में बहुत कम मार्क्स आए हैं, ठीक है। तो क्या अब Part-B में आरआरबी को, रेलवे बोर्ड को NORMALIZATION करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, होगा या नहीं होगा, ये सवाल बच्चों के मन में है, क्योंकि पार्ट ए में बहुत अच्छे अच्छे नंबर बच्चे लेकर आए हैं, लेकिन Part-B में नीचे हो गया है, जिससे कि जो है वो परेशान है कि अब हमारा क्या होने वाला है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं इसके बाद कि क्या वो ऐसे तथ्य हैं, क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि ये शो करते हैं कि हाँ जी Part-B में भी NORMALIZATION होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट आप ध्यान रखिए कि सबसे पहला पॉइंट तो हमें पता है कि जो लोको पायलट के जो पेपर्स हुए हैं वो कई शिफ्ट में हुए हैं। टोटल नौ शिफ्ट में पहले हुए थे, फिर आठ फरवरी को हुआ था, तो लगभग दस शिफ्ट में सारे पेपर्स हुए हैं। और जब भी सबसे पहला पॉइंट ये है कि जब भी शिफ्ट में पेपर होता है तो NORMALIZATION वहाँ पर होता ही होता है, ये तय होता है, क्योंकि हर दिन जो है पेपर का लेवल जो है या क्वेश्चंस का लेवल का है वो एक समान नहीं हो सकता, और जब तक एक समान नहीं होगा that means कि बच्चों से न्याय संभव नहीं है। अगर आपको मार्क्स गेन करने हैं किसी बच्चे के तो हो सकता है लेवल किसी में थोड़ा सा टिपिकल रहा हो, थोड़ा सा आसान भी रहा हो किसी में, तो बच्चों को जो है अगर सही से उनको उनके साथ न्याय करना है तो NORMALIZATION शिफ्ट वाले में ये करना ही पड़ेगा रेलवे बोर्ड को, ठीक है ना। और साथ ही जो हम प्रूफ की बात कर रहे हैं कि भाई क्यों करना पड़ेगा, तो देख लेते हैं क्या प्रूफ है हमारे पास। पॉइंट नंबर वन दोस्तों मैंने आपको बता दिया, क्योंकि शिफ्ट में है तो NORMALIZATION होना स्वाभाविक है। Point number two, point number two ये कहता है कि जब आप अपनी आंसर की चेक कर रहे होगे तो आपने देखा होगा यहाँ पर एक बॉक्स सा बना हुआ है जिसमें आपने जो उत्तर दिया है वो लिखा हुआ है और हर एक क्वेश्चन के लिए अलग-अलग आईडी लिखी है, हर एक ऑप्शन के लिए भी अलग-अलग आईडी लिखी हुई है। तो जब भी आपको क्वेश्चन पेपर कोई भी एग्जाम हो उसमें हर क्वेश्चन की अलग-अलग आईडी हो, ठीक है, और ऑप्शन आईडी भी आपको अलग-अलग दी जा रही है। तो जब क्वेश्चन की आईडी अलग-अलग है that means ये भी ये साबित करता है कि NORMALIZATION होगा ही होगा। ये जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं ये Part-B का है, RAC trade Part-B का NORMALIZATION, अ, स्क्रीनशॉट है। तो इसमें आप देख सकते हो क्वेश्चन जो है क्वेश्चन आईडी यहाँ पर अलग है, और अगर एक आध क्वेश्चन और देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो इसकी क्वेश्चन आईडी अलग है, ठीक है। आगे देखें तो इसकी क्वेश्चन आईडी भी आप देख सकते हो अलग है। तो जब भी क्वेश्चंस की क्वेश्चन आईडी अलग होती है तो भी NORMALIZATION होता है। तो कई सारे पॉइंट्स हैं जो कि ये शो करते हैं, दर्शाते हैं कि जी हाँ Part-B में NORMALIZATION होगा। तो पहला पॉइंट मैंने आपको बताया क्योंकि शिफ्ट में था तो अलग-अलग लेवल का क्वेश्चन रहा होगा, किसी शिफ्ट के लिए लेवल समान नहीं हो सकता क्वेश्चंस का, तो NORMALIZATION होना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये कि क्वेश्चन आईडी क्योंकि सबकी अलग-अलग है तो ये भी साबित करता है कि NORMALIZATION जो है वो Part-B में होगा, ठीक है। और साथ ही अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की जो कि रेलवे बोर्ड ने खुद बताया है इस चीज़ को, ठीक है। चलिए वो भी देख लेते हैं तीसरा पॉइंट क्या है। तो दोस्तों ये है आपका पॉइंट नंबर थ्री। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सही समझे, ये एडवर्टाइजमेंट है जो कि लोको पायलट और Technician का जो एडवर्टाइजमेंट अनाउंस किया गया था, दिया गया था, ये वही एडवर्टाइजमेंट है। और इस एडवर्टाइजमेंट में भी साफ-साफ लिखा हुआ है कि सभी स्टेजेस में जो है NORMALIZATION किया जाएगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए ये एडवर्टाइजमेंट है, आप हम, हम इसमें अगर ऊपर जाते हैं तो सेकंड पेज जहाँ पर ये दिया हुआ उसका पॉइंट नंबर सिक्स हम पढ़ने की कोशिश करते हैं क्या दिया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पॉइंट नंबर सिक्स है, ठीक है। इसमें स्टेजेस ऑफ एग्जाम लिखा हुआ है। क्या लिखा है? There shall be two stages examination, first stage CBT and second stage CBT, common for ALP and technician. In addition candidate who have opted for ALP and qualified in second stage CBT have to be undergo computer based aptitude test, ठीक है। और लास्ट में एक पॉइंट इन्होंने लिखा है, marks will be normalised in all stage of exam, marks will be normalised in all stage of exam. जी हाँ दोस्तों, तो रेलवे बोर्ड ने, आरआरबी ने जब नोटिफिकेशन जारी किया था तो उसमें भी इन्होंने साफ-साफ कहा है कि मार्क्स जो है हर एक स्टेज में नॉर्मलाइज्ड किए जाएँगे। ये था आपका तीसरा नंबर प्रूफ। जी हाँ दोस्तों, ये है आपका तीसरा नंबर पॉइंट जो कि ये साबित करता है कि Part-B में भी NORMALIZATION होना तय है।
पहला पॉइंट हो गया आपका शिफ्ट अलग अलग थी तो लेवल क्वेश्चन के अलग अलग रहा होगा, NORMALIZATION होना ही होना है, ठीक है, ताकि सभी बच्चों को बराबर न्याय मिल सके। दूसरा पॉइंट था आपका कि हर एक क्वेश्चन की क्वेश्चन आईडी अलग है, ठीक है, इसलिए जो है NORMALIZATION होना तय है। तीसरा पॉइंट ये हो गया आपका कि रेलवे बोर्ड ने खुद जब एडवर्टाइजमेंट जारी किया था तो उसमें साफ-साफ कहा हुआ है कि marks will be normalised in all the stages of exam. जी हाँ, सभी स्टेज एग्जाम में NORMALIZATION होगा। ये आपका तीसरा पॉइंट हो गया, या कहें तो तीसरा प्रूफ हो गया जो ये साबित करता है कि जी Part-B में NORMALIZATION हंड्रेड प्रतिशत होना ही होना है, ठीक है। अब एक आखिरी प्रूफ मैं आपको और दिखाता हूं जो ये साबित करेगा बिल्कुल, जी हाँ, ये बिल्कुल साबित करेगा कि Part-B में NORMALIZATION होगा। ओके, चलिए उसको भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है आपका प्रूफ नंबर फोर। जी हाँ, प्रूफ नंबर फोर जो कि ये दर्शाता है कि Part-B में NORMALIZATION होगा। ये है क्या, ये आप देख सकते हो NORMALIZATION in part B, ठीक है, यहाँ पर ऊपर हेडिंग डली हुई है और यहाँ इनबॉक्स लिखा हुआ है। दैट मीन्स कि ये जो है क्या है, किसी ने मेल किया है, किसी छात्र ने मेल किया है आरआरबी मालदा, आरआरबी मालदा, मालदा बोर्ड को किसी ने मेल किया था और वहाँ से इस स्टूडेंट को, छात्र को रिप्लाई मिला है कि जी हाँ, इसने क्या लिखा है, sir please it is humbly request to you, please clear that normalization will be done in part B. कि क्लियर करिए सर कि Part-B में NORMALIZATION होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो chairman RRB Malda, RRB Malda board से इसको रिप्लाई आया कि yes part B raw score will be normalised. जी हाँ दोस्तों, part B raw score will be normalised, मतलब Part-B का जो रॉ स्कोर होगा वो आपका नॉर्मलाइज किया जाएगा। तो रॉ स्कोर क्या है, जो भी आपका काट नेगेटिव मार्क्स कट करने के बाद जो मार्क्स बन रहा है उसको रॉ स्कोर कहा जाता है। तो यस, Part-B में raw score will be normalise, जी हाँ, NORMALIZATION किया जाएगा। तो ये था कि chairman RRB Malda, RRB Malda board के, अ, बोर्ड से इस स्टूडेंट को जो है रिप्लाई आया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ-साफ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये था आपका जो है प्रूफ नंबर चार। चार प्रूफ मैंने आपको दिए जो कि ये साबित करते हैं कि Part-B में भी NORMALIZATION हंड्रेड प्रतिशत होगा। तो आप चिंता की कोई बात नहीं है, जो लोग एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से अगर रह गए हैं Part-B में पास करने से, तो NORMALIZATION में उनको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, ठीक है, और उनका जो Part-B है वो भी क्वालिफाई हो जाएगा। तो चिंता की कोई बात नहीं है। थोड़ा सा और आप दो तीन दिन का वेट करिए, अ, हर बोर्ड इस चीज़ को क्लियर ज़रूर करेगा, क्योंकि जैसा कि, अ, देखने को मिल रहा है कि Part-B में बहुत सारे बच्चे जो हैं वो परेशान हो रहे हैं, ठीक है, तो उनको भी, अ, ये चीज़ क्लियर करनी ही पड़ेगी कि Part-B में वो NORMALIZATION करेंगे या नहीं करेंगे। वैसे अगर इन जो मैंने आपको चार प्रूफ यहाँ पर दिखाए हैं, चार मैंने कंडीशंस आपको बताई हैं जो ये साबित करती हैं कि Part-B में NORMALIZATION होगा, उनके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं तो Part-B में NORMALIZATION हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और Part-B में NORMALIZATION हंड्रेड परसेंट होगा। ये सारी चीज़ें ये प्रदर्शित करती हैं, शो करती हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी हम कुछ दिन और वेट करते हैं जो कि रेलवे बोर्ड ऑफिशियली अनाउंस करेगा कि क्या होना है, Part-B men normalization होना है, क्या होना है। वैसे अदरवाइज़ आप ये मान के चलिए 99% तो NORMALIZATION PART-B में होना ही होना है, ये बात पक्की है, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, और साथ ही वीडियो पसंद आई हो, प्रूफ आपको अच्छे लगे हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।